Hello everyone, welcome to my YouTube channel math with Reena ma'am. कैसे हैं आप सब? होप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर रहे होंगे। आज हमारी partnership की फोर्थ क्लास है और आज की क्लास में हमारा partnership टॉपिक खत्म हो जाएगा। कल से हम अपना एक नया टॉपिक शुरू करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम रीना है और मैं delhipolice में एज ए कांस्टेबल कार्यरत हूँ। इस चैनल पर हम जितना भी ssc से रिलेटेड maths है, चाहे वह कैलकुलस मैथ है, अर्थमेटिक maths है, चाहे advanced maths है, वो पूरा हम कवर करेंगे। अभी हमारे मोस्टली जितने भी टॉपिक्स थे अर्थमेटिक्स के वो कवर हो चुके हैं। उसके बाद हम अपना advanced math और टू डी और थ्री डी मेंसुरेशन, वो एक अर्थमेटिक का ही पार्ट है, वो कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हम बाद हम अपना advanced maths स्टार्ट करेंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको आने वाली सारी क्लासेस की latest update time to time मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास।
क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एक कंपनी में ए और बी के लाभ या हानि का अनुपात तीन अनुपात दो है। एक नए साझेदार के रूप में सी कंपनी में आता है, उसके लाभ की हिस्सेदारी एक बटा चार भाग है। यदि सी ने ए और बी से समान अनुपात में अपना लाभांश लिया है तो लाभांश का नया अनुपात क्या होगा? इस क्वेश्चन में क्या कहना चाह रहा है कि ए है और बी है, ये दोनों एक व्यापार में शामिल हैं और इनके लाभ का अनुपात क्या है, तीन अनुपात दो है। लेकिन सी आया है नए उसमें व्यापार में शामिल हो गया और जो ये कुल लाभ इनको हुआ है उसका एक बटा चार भाग सी भी प्राप्त करता है। लेकिन सी क्या है, दोनों से अपना अपना एक बटा चार एक बटा चार दोनों से इक्वल उसमें अमाउंट में अपना लाभ लेता है, जिससे दोनों के उसमें बट जाते हैं। ये इसका जो एक बटा चार भाग है ये सिर्फ एक बंदे से नहीं लेता, जो इन दोनों के हिस्से में तीन अनुपात दो में जो राशि आई है उसमें से इक्वल पार्ट्स लेता है दोनों के और उन उसका हिस्सा बनता है। तो इस सवाल में हम क्या करेंगे, कोई एक ऐसी राशि मान लेंगे ए और बी के लाभ की, कुल लाभ की, जो तीन दो और चार तीनों से पूरा पूरा कट जाए, हमारा ऑप्शन उसमें पॉइंटों में आंसर ना आए। तो क्या करते हैं, यहाँ पे सौ की बजाय दो सौ हम राशि मान लेते हैं, दो सौ कुल लाभ हमने मान लिया दो सौ रुपये। तो ए और बी का हिस्सा कितना हो जाएगा दो सौ में से, इसके तीन अनुपात में, इसके दो अनुपात में, एक अनुपात की वैल्यू चालीस, तो इसको एक सौ बीस रुपये मिलेंगे, इसको कितना मिलेगा अस्सी रुपये मिलेंगे। ठीक है, इस अनुपात के हिसाब से अगर इनका लाभ बढ़ता तो एक सौ बीस और अस्सी में बढ़ता। लेकिन अब क्या बोला है, जो सी नया साझेदार आया है कंपनी में, उसको कुल लाभ का एक बटा चार भाग चाहिए। कुल लाभ का एक बटा चार यानी कि दो सौ का एक बटा चार चाहिए उसको, तो दो सौ का एक बटा चार कितना होता है हमारा पचास होता है। ठीक है, तो इसको लाभ में हिस्सेदारी कितनी चाहिए पचास, और ये पचास रुपये ये दोनों से इक्वल इक्वल अमाउंट में लेगा, यानी कि दो बंदों से पचास लेगा तो एक बंदे से कितना लेगा पच्चीस रुपए।
तो इसके भी पच्चीस ले लिए इसने और इसके भी पच्चीस ले लिए इसने, है ना। और ये पच्चीस पच्चीस मिला के इसने कुल पचास रुपए इसके लाभ के प्राप्त कर लिए। तो इसमें से पच्चीस चले गए तो इसके पास कितना अमाउंट बचा है अब नाइन्टी फाइव, और इसके पास कितना बचा है फिफ्टी फाइव, और इसके पास कितना हो गया पचास हो गया, ठीक है। और यही वाला अनुपात हमसे पूछा था कि अब ए बी और सी का नया अनुपात क्या है। तो पाँच से काटेंगे कितने, पाँच एकम पाँच, पाँच में पैंतालीस, पाँच से ग्यारह पे और पाँच से दस पे। तो जो इनका लाभ का नया अनुपात है वो कितना है उन्नीस अनुपात ग्यारह अनुपात दस, ठीक है। हमारे कौन से ऑप्शन में है, सेकंड ऑप्शन में है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो, ए बी तथा सी के लाभांश का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात सात है तथा औसत लाभ आठ हजार रुपये है, तो ए का लाभांश बताओ। यहाँ पे तीन बंदे हैं ए बी और सी, इनके जो लाभ का अनुपात है वो क्या है दो तीन और सात, और इन क्या बोला है औसत लाभ, औसत लाभ हमें दे दिया कितना आठ हजार रुपये। औसत लाभ जब आठ हजार रुपये है तो कुल लाभ निकाल लेंगे, तो कुल लाभ हमारा क्या हो जाएगा तीन अट्ठे चौबीस, क्योंकि यहाँ पे बंदे कितने हैं तीन हैं, तो कुल लाभ हमारा आ गया चौबीस हजार रुपये, ठीक है। और अनुपात में वैल्यू लाभ की कितनी है दो तीन पाँच और सात बारह, तो एक अनुपात की वैल्यू निकालेंगे तो चौबीस हजार बटा बारह, तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी आ गई दो हजार रुपये। अब किसका लाभांश हमसे पूछा है, ए का लाभांश बताओ, तो ए के अनुपात में वैल्यू कितनी है दो, एक अनुपात की वैल्यू हमारी कितनी है दो हजार, तो ए का लाभ कितना हो गया चार हजार रुपये। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन, ए बी तथा सी के लाभांश का अनुपात एक बटे चार अनुपात एक बटे छह अनुपात सात बटे बारह है। सेवानिवृत्त हो जाता है यानी कि रिटायर हो जाता है, सेवानिवृत्त का मतलब होता है रिटायर हो जाता है, ठीक है। रिटायर हो जाता है तो वे सी का लाभ को आपस में चार अनुपात पाँच में बांट लेते हैं। तो अब ए और बी के लाभांश का नया अनुपात बताओ। देखो सबसे पहले तो ए बी और सी का अनुपात है वो क्या है एक बटा चार, एक बटा छः और सात बटे बारह। तो ए अनुपात बी अनुपात सी निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, देखो सबका लेंगे एलसीएम, तो एलसीएम आ जाएगा हमारा बारह, तो तीन अनुपात दो अनुपात सात, तो इनका जो लाभ का अनुपात है वो कितना है तीन अनुपात दो अनुपात सात, ठीक है। अब क्या है कि जो सी है वो रिटायर हो जाता है, जब सी रिटायर हो जाता है तो सी के हिस्से को वो किस में बांट लेते हैं चार अनुपात पाँच में बांट लेते हैं। तो कोई एक ऐसी राशि मान लेते हैं सबकी जो इसका दोनों का जोड़ कितना बन रहा है, नौ, और यहाँ पे देखो कितना है, सात, सी का अनुपात सात है। तो तिरसठ अगर इसकी राशि हो तो हमारा पूरा पूरा कट जाएगा, है ना। कोई एक ऐसी राशि मान लेंगे जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाए ताकि हमारा पॉइंटों में आंसर ना आए, ठीक है। तो क्या करते हैं, सबको नौ से गुणा कर देते हैं। सबको नौ से गुणा करेंगे तो अनुपात में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। सबको नौ से हम कर देंगे यहाँ पे गुणा, तो सबको नौ से गुणा करेंगे तो अब हमारा जो नया अनुपात है वो कितना है, नौ तिया सत्ताईस, नौ दूनी अट्ठारह, नौ सत्ते तिरसठ। तो जो सी का अमाउंट था वो कितना था, तिरसठ अमाउंट था। अब ये तिरसठ अमाउंट बी और सी में कैसे बटा है, चार अनुपात पाँच में। तो कुल अनुपात कितना, नौ, नौ सत्ते तिरसठ, एक अनुपात की वैल्यू कितनी, सात। तो बी के हिस्से में अब कितनी राशि और आ गई, सात चौके अट्ठाईस, और सी के हिस्से में कितनी आई, सात पंजे पैंतीस। तो बी और सी, ए और बी का अब नया अनुपात क्या हो जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे, इसका पचपन और इसका तिरपन। तो ए और बी का जो अब नए लाभांश का अनुपात है वो कितना है, पचपन अनुपात तिरपन। कौन से ऑप्शन में, हमारे फर्स्ट ही ऑप्शन में है। इसमें क्या बोला था कि पहले ए बी और सी हैं, उनका कोई एक अनुपात दे दिया हमें लाभ का, तो हमने निकाल लिया उनके अनुपात का लाभ कितना आया, सॉरी लाभ का अनुपात कितना आया, तीन अनुपात दो अनुपात सात, ठीक है। अब क्या बोला है कि सी रिटायर हो गया, सी रिटायर हो गया और सी का जो हिस्सा था उसको ए और बी ने चार अनुपात पाँच में बांट लिया। यहाँ पे हमारा अनुपात में वैल्यू कितनी थी, सात थी, तो सात को हम चार अनुपात पाँच में बांटेंगे तो हमारा पॉइंटों में आएगा। तो हमने पॉइंटों में नहीं रखने के लिए इसको क्या किया, पूरे अनुपात को नौ से गुणा कर दिया ताकि हमारा पॉइंटों में आंसर ना आए। तो हमने पूरे अनुपात को नौ से गुणा कर दिया, नौ से गुणा किया तो नया अनुपात क्या हो गया, सत्ताईस अनुपात अठारह अनुपात तिरसठ। अब क्या है, इस तिरसठ को ए और बी में बांटना है, किस अनुपात में, चार अनुपात पाँच में। तो हमने बांट दिया तो ए और बी का नया अनुपात कितना आ गया, पचपन अनुपात तिरपन। चलिए देखते हैं question number four. Question number four, किसी व्यापार में ए बी तथा सी ने कुल एक लाख पच्चीस हजार रुपए का निवेश किया, उसमें से बी ने ए से पंद्रह हजार रुपये ज़्यादा निवेश किए और सी ने बी से बीस हजार रुपये अधिक निवेश किए। यदि वर्ष के अंत में कुल सैंतीस हजार चार सौ पचास रुपये का लाभ हुआ हो तो उसमें से ए का हिस्सा बताओ। यहाँ पे देखो ए बी और सी तीन बंदे हैं, तो तीनों ने कुल कितने रुपए लगाए हैं, एक लाख पच्चीस हजार रुपये लगाए हैं, ठीक है। और क्या किया है, बी ने ए से पंद्रह हजार रुपये ज़्यादा, तो मान लो ए ने अगर एक्स रुपए लगाए हैं तो बी ने क्या लगाया है, एक्स प्लस पंद्रह हजार रुपये, है ना, क्योंकि उसने उससे पंद्रह हजार रुपये ज़्यादा लगाए हैं। और सी ने बी से भी बीस हजार रुपये ज़्यादा लगाए हैं, तो एक्स प्लस कितना, पंद्रह हजार और बीस हजार कितने, पैंतीस हजार। तो सी ने कितना पैसा लगाया है, एक्स प्लस पैंतीस हजार रुपये, ठीक है। तो अब पहले तो तीनों का अमाउंट निकाल लेते हैं कि तीनों ने कितने कितने पैसे लगाए हैं। तो तीनों का निकालेंगे तो तीन एक्स प्लस पंद्रह और पैंतीस पचास हजार बराबर है कितना, एक लाख पच्चीस हजार रुपये।
ठीक है, तो तीन एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पिचहत्तर हजार रुपये, और एक एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पच्चीस हजार रुपये। ठीक है, पच्चीस तीन पिचहत्तर, पच्चीस हजार रुपये आ गई हमारी एक्स की वैल्यू। तो ए ने कितना अमाउंट लगाया है, पच्चीस हजार रुपये लगाए हैं। बी ने कितना लगाया है, चालीस हजार रुपये लगाए हैं, और सी ने कितने लगाए हैं, साठ हजार रुपये लगाए हैं। तो हमारा तीनों का अनुपात आ गया, लाभ का अनुपात कितना, तीन जीरो से हमारी तीन जीरो कट गई, पाँच से कट जाएगा पाँच पे पाँच पे, पाँच अट्ठे चालीस और बारह पे। ठीक है, तो इनका जो लाभ का अनुपात है, इनकी जो अमाउंट लगाया इन्होंने, जो पूंजी लगाई है, उसके हिसाब से कितना हो गया, पाँच अनुपात आठ अनुपात बारह। अब जो इनको कुल लाभ हुआ वो कितना हुआ है, सैंतीस हजार चार सौ पचास। तो सैंतीस हजार चार सौ पचास इनके कुल लाभ में बट जाएगा। तो तीनों का अनुपात में जोड़ कितना है, पच्चीस है, तो बटा पच्चीस। हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, ए का हिस्सा निकालना है। तो ए की वैल्यू कितनी है, पाँच, तो गुणा पाँच, पाँच से कट गया, कट गया पाँच पे, पाँच से काटेंगे पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच चौके बीस, पाँच में पैंतालीस, को कितना हिस्सा आ गया ए का, सात हजार चार सौ नब्बे रुपये। कौन से ऑप्शन में, हमारे फर्स्ट ऑप्शन में है। चलिए देखते हैं question number five. Question number five, A ने बयालीस हजार रुपये निवेश करके एक व्यापार शुरू किया। कुछ महीने बाद बी उनचास हजार रुपये लगाकर व्यापार में शामिल हो गया। यदि वर्ष के अंत में लाभ के हिस्से में से ए को नौ हजार रुपये तथा बी को सात हजार रुपये प्राप्त हुए तो बी कितने महीने बाद व्यापार में शामिल हुआ। तो यहाँ पे देखो ए है और बी है। ए ने कितने पैसे लगाए, बयालीस हजार रुपये लगाए। बी ने कितने लगाए, उनचास हजार रुपये लगाए। ठीक है, ए ने कितने समय के लिए लगाए, ए तो प्रारंभ से ही है क्योंकि उसने व्यापार खुद ने शुरू किया है। ठीक है, तो एक वर्ष तक अमाउंट रहा है ए का, तो ए का अमाउंट रहा एक वर्ष तक। बी का हमें नहीं पता, बी का हमने निकालना है कि बी का हिस्सा कितने साल तक रहा है। ठीक है, इसको मिले सात हजार रुपये, इसको मिले नौ हजार रुपये, सॉरी इसको मिले हैं नौ हजार, ए का हिस्सा नौ हजार है और बी का है सात हजार रुपये। ठीक है, तो दोनों का हिस्सा दे दिया हमें। तो अब यहाँ पे देखो तीन जीरो से हमारी तीन जीरो कट गई, सात छिक्के बयालीस, सातों सत्तू उनचास, बारह सत बारह छिक्के बहत्तर। अब यहाँ पे देखो इनके लाभ का अनुपात कितना है, नौ अनुपात सात, और नौ अनुपात के बदले वैल्यू कितनी हमारी बहत्तर, तो नौ अनुपात के बदले वैल्यू कितनी बहत्तर, तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी आ गई हमारी आठ आ गई। तो यहाँ पे भी इसकी वैल्यू कितनी है वहाँ उसमें अनुपात में सात, एक अनुपात की वैल्यू कितनी आठ, तो इसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए छप्पन होनी चाहिए। और वैसे कितनी है इसकी वैल्यू सात एक्स है ना, तो एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो एक्स बराबर है सातु अट्ठू छप्पन, तो एक्स की वैल्यू आ गई हमारी आठ। तो यहाँ पे समय की वैल्यू कितनी आ गई आठ महीने। तो बी है वो व्यापार में कितने महीने बाद शामिल हुआ, चार महीने बाद, क्योंकि सिर्फ वो हम उसमें व्यापार में रहा आठ महीने तक, तो एक साल में बारह महीने, तो वो कितने महीने बाद व्यापार में आया, चार महीने बाद। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं हमारा question number six.
क्वेश्चन नंबर सिक्स, ए ने कुछ रुपए निवेश करके व्यापार शुरू किया, बी ने ए से पाँच हजार रुपये अधिक लगाए। ए पाँच महीने तक व्यापार में रहा, बी उससे एक महीना अधिक व्यापार में रहा। तो यहाँ पे देखो बी ए की वैल्यू कितनी है, पाँच एक्स है ना, क्योंकि पाँच महीने तक रहा है और पूंजी मान लो ए ने लगाई है ए की पूंजी, उसकी मान लेते हैं हम एक्स, तो बी की पूंजी क्या हो जाएगी, एक्स प्लस पाँच हजार रुपये है ना, एक्स प्लस पाँच हजार रुपये। तो इसकी बी बटा छः गुणा एक्स प्लस पाँच हजार आएगा है ना। और ये वाला अनुपात किस अनुपात में बटा है, इनका जो लाभ है वो कैसे बटा है, देखो कुल लाभ हुआ उसको छब्बीस हजार रुपये का, कुल लाभ हुआ है छब्बीस हजार रुपये का। ए को बी से ना, सॉरी बी को ए से छः हजार रुपये अधिक मिले हैं, छः हजार रुपये अधिक मिले हैं तो पहले ही छः हजार घटा देते हैं, है ना, क्योंकि छः हजार रुपये अधिक तो बी को मिले ही हैं। तो दोनों की वैल्यू कितनी बच गई, बीस हजार रुपये, ये दोनों तो इक्वल हैं, तो कितने हैं, दस दस हजार रुपये। तो अब ए और बी का लाभ का अनुपात कितना हो जाएगा, ए को मिले दस हजार रुपये, बी को मिले सोलह हजार रुपये, तो पाँच अनुपात आठ आ जाएगा इन दोनों के लाभ का अनुपात। तो यहाँ पे इसके बराबर रख देंगे पाँच बटा आठ, आठ इधर गुणा हो जाएगा, ये इधर गुणा हो जाएगा, तो इसकी इधर गुणा करेंगे तो पाँच अट्ठे चालीस एक्स बराबर है छः पंजे तीस एक्स है ना, इसके अंदर गुणा करेंगे तो छः पंजे तीस, तीस पंजे डेढ़ सौ, तो प्लस पंद्रह हजार, एक जीरो और लग जाएगी एक लाख पचास हजार रुपये। तो दस एक्स बराबर है कितना, एक लाख पचास हजार, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए पंद्रह हजार रुपये। ठीक है, पंद्रह हजार आ गई हमारी एक्स की वैल्यू। अब क्या निकालना था, तो ए ने कितनी पूंजी निवेश करी, तो ए ने तो हमने मानी है एक्स पूंजी, तो एक्स की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, पंद्रह हजार रुपये आ गई। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, हमारा थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, ए बी तथा सी ने एक व्यापार में पूंजी एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटा पाँच के अनुपात में निवेश करी। तीन बंदे हैं ए बी और सी, तीनों ने पूंजी किस अनुपात में लगाई है, एक बटा दो, एक बटा तीन और एक बटा पाँच। तो सबसे पहले तो इनकी पूंजी का अनुपात निकाल लेते हैं, तो तीनों का लेंगे एलसीएम, तो तीनों का एलसीएम आ गया तीस, तो पंद्रह अनुपात दस अनुपात छः आ गया इनकी पूंजी का अनुपात। तो पंद्रह, दस और छः। अब क्या हुआ है, चार महीने बाद ए ने अपनी पूंजी को दो गुना कर दिया, तो ये जो पंद्रह रुपए है ये तो सिर्फ इसके चार महीने तक ही रहा है। उसके बाद क्या किया है, ए ने इसको दो गुना कर दिया, तो एक दो गुना किया तो कितनी अमाउंट हो गया, तीस। और ये तीस अमाउंट कितने महीने रहा, आठ महीने तक, क्योंकि जो लाभ है वो कितने दिन दे रखा है, एक वर्ष बाद। तो एक वर्ष में बारह महीने, तो यहाँ पे चार महीने तो यहाँ हो गए, तो यहाँ पे महीने कितने, आठ। सेम ऐसे ही बी का, बी ने क्या किया, छः महीने बाद, तो छः महीने तक तो इसके दस रुपये ही रहे हैं। छः महीने बाद क्या किया इसने, अपनी पूंजी को आधा कर दिया। जब पूंजी को आधा कर दिया तो अब इसका अमाउंट कितना है, पाँच गुणा छः, और इसने सी ने तो सेम अमाउंट रखा है, सी ने कोई हेर बदल नहीं किया, तो इसका जो छः रुपये हैं पूरे बारह महीने तक रहे हैं। तो अब इनका अनुपात निकाल लेंगे, इसका दो सौ चालीस, ये पंद्रह चौके साठ, तो ए का अनुपात कितना तीन सौ अनुपात, बी का हिस्सा कितना साठ और तीस नब्बे, और सी का कितना बहत्तर। ठीक है, छः से काट लेते हैं इसको, छः से कटेगा है ना, तो छः से काटेंगे छः पंजे तीस, पचास पे, छः से काटेंगे छः कम छः, छः पंजे तीस, छः से काटेंगे बारह पे कट जाएगा। तो ए अनुपात बी अनुपात सी हमारे पास कितना आ गया, लाभ का अनुपात पचास अनुपात पंद्रह अनुपात बारह, और कुल अनुपात की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, चौंतीस हजार छः सौ पचास। तो चौंतीस हजार छः सौ पचास हमारे तीनों में बढ़ जाएंगे, और तीनों के अनुपात की वैल्यू कितनी, सेवेंटी सेवन। अब हमसे किसका हिस्सा पूछा है, बी का हिस्सा हमसे पूछा है, तो बी की अनुपात में वैल्यू कितनी है, पंद्रह, तो गुणा पंद्रह। यहाँ पे देखो ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ग्यारह से काटेंगे ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह पंजे पचपन, सात, सात से काटेंगे सात चौके अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, जीरो, पंद्रह पर पिचहत्तर, सात, पंद्रह चौके साठ और सात सड़सठ, छः हजार सात सौ पचास रुपये आ गया बी का हिस्सा। कौन से ऑप्शन में, हमारे थर्ड ऑप्शन में है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ, ए बी तथा सी एक व्यापार में क्रमशः चौबीस हजार, बत्तीस हजार और अठारह हजार रुपये निवेश करते हैं। ए बी और सी कितने, चौबीस हजार, बत्तीस हजार और अठारह हजार रुपये। ठीक है, ए तथा बी सक्रिय साझेदार हैं, यानी कि जो काम की देखभाल कौन करता है, ए करता है और बी करता है, और काम की देखभाल के बदले ए को पंद्रह परसेंट रुपये और बी को बारह परसेंट रुपये एक्स्ट्रा मिलते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखो क्या, शेष लाभ को उनके द्वारा निवेशित पूंजी के अनुपात में बांट दिया जाता है। तो सबसे पहले तो इनके लाभ का अनुपात निकाल लेते हैं। तीन जीरो से हमारी तीन जीरो कट गई, दो से काटेंगे बारह पे, दो से सोलह दूनी बत्तीस, दो से नौ पे, तो इनका जो लाभ का अनुपात है वो कितना आ गया, बारह अनुपात सोलह अनुपात नौ। अब क्या बोला है कि ए और बी सक्रिय साझेदार हैं, जब ए और बी सक्रिय साझेदार हैं तो इसको पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है, इसको बारह परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है, तो सत्ताईस परसेंट तो हमारा यहाँ पे हो गया। मान लो कुल लाभ हंड्रेड परसेंट था, इसमें से सत्ताईस तो यहाँ हो गया। अब इसके अलावा कितना बचा है, तिहत्तर परसेंट लाभ बचा है, जो कि इसमें बटेगा, इन तीनों में बट जाएगा। तिहत्तर में से बारह इसमें, सोलह इसमें और नौ इसमें, तो तिहत्तर परसेंट हमारा किस किस में बटेगा, बारह, सोलह और नौ। कितना हो जाएगा टोटल, बारह और सोलह अट्ठाईस और नौ सैंतीस, सैंतीस में बटेगा, है ना। गुणा एक सॉरी सी का सी को कुल पैंसठ हजार सात सौ रुपये का लाभ मिलता है। सी को इसमें अनुपात में कितना लाभ मिल रहा है, नौ का, तो गुणा नौ। ये वाला जो अमाउंट है, ये अमाउंट हमें कितना दे रखा है, छह लाख सॉरी पैंसठ हजार सात सौ रुपये, तो पैंसठ हजार सात सौ रुपये ले लिख लेंगे, है ना। सत्तर परसेंट को जब हम सैंतीस के अनुपात में बांटेंगे, सी का हिस्सा तो हमारा सिर्फ नौ अमाउंट में है, तो गुणा नौ, ये वाला टोटल जो मनी है ये किसके बराबर है, पैंसठ हजार सात सौ के बराबर है। इसको काट लेंगे, देखो नौ नौ सत्ते तिरसठ, नौ तीये सत्ताईस, दो जीरो, तिहत्तर से कट जाएगा सौ पे, तो बी जो सी का एक अनुपात की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, सैंतीस सौ, है ना। और हमने किसकी निकालनी है, हमने तो हंड्रेड परसेंट लाभ निकालना है, क्योंकि यहाँ से कुल राशि पूछी है लाभ की, तो इसको सौ से गुणा और कर देंगे तो हमारे कुल अनुपात की वैल्यू कितनी आ जाएगी, कुल लाभ की तीन लाख सत्तर हजार रुपये, ठीक है। तो हमारा कौन सा आंसर सही हो जाएगा, हमारा सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। जो हमें दे रखा है साथ साथ लिखते जाएंगे। यहाँ पे देखो हमें क्या दे रखा है, ए बी और सी की जो मनी है जो इन्होंने निवेश करी वो हमें दे रखी है, तो वो हमने लिख लिया, उसके लाभ का अनुपात निकाल लिया। अब क्या है, ए और बी सक्रिय साझेदार हैं, वो दोनों सक्रिय साझेदार हैं, तो कुछ ना कुछ अमाउंट उनको एक्स्ट्रा मिलेगा। वो अमाउंट है क्या, पंद्रह परसेंट और बारह परसेंट। इनको पंद्रह परसेंट और बारह परसेंट मिल गया, तो कुल अनुपात कितना बचा है जो तीनों में बटेगा, सिर्फ तिहत्तर परसेंट अमाउंट ऐसा है जो तीनों में इनकी जो निवेशित मनी है उसके हिसाब से बटेगा। तो तिहत्तर परसेंट हमने लिख लिया, ठीक है, तिहत्तर परसेंट। अब तीनों के अनुपात की वैल्यू कितनी है, सैंतीस, तो सैंतीस गुणा नौ, क्योंकि यहाँ पे सी को अमाउंट कितना मिल रहा है अनुपात में नौ, और वैसे रुपयों में कितना मिल रहा है पैंसठ हजार सात सौ, पैंसठ हजार सात सौ मिल रहा है। एक परसेंट की वैल्यू हमारी सैंतीस सौ आ गई, हमें तो हंड्रेड परसेंट चाहिए क्योंकि हमारे कुल राशि निकालनी हमें लाभ की, तो गुणा सौ, तो कितना अमाउंट आ गया हमारा लाभ का, तीन लाख सत्तर हजार रुपये। कौन से ऑप्शन में, हमारे सेकंड ऑप्शन में है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नाइन, ए और बी ने एक व्यापार में क्रमशः दस हजार तथा चार हजार रुपये निवेश किए। साझेदारी की शर्त है कि बी को व्यापार की देखभाल करने के लिए सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। वार्षिक पूंजी का पाँच परसेंट ब्याज अदा करने के बाद वार्षिक लाभ को उनके निवेश के अनुपात में बांटा जाएगा। यहाँ पे देखो ए और बी, ए ने कितना पैसा इन्वेस्ट करा, दस हजार रुपये इन्वेस्ट करे, ठीक है, बी ने करे चार हजार रुपये इन्वेस्ट करे, ठीक है, दोनों का कुल लाभ जो वार्षिक लाभ है वो कितना है, चार हजार रुपये है, ठीक है। इस चार हजार में से बी को पर मंथ सौ रुपये तो मिलते ही मिलते हैं, तो बारह महीने में कितने मिल जाएंगे, बारह सौ रुपये, है ना, पूरे साल में।
तो चार हजार में से बारह सौ रुपये तो बी को पहले ही मिल गए, ठीक है। अब क्या बोला है कि वार्षिक पूंजी का पाँच परसेंट ब्याज अदा करने के बाद, मान लो इन दोनों ने जो पूंजी लगाई है उस पर इन लोगों को पाँच परसेंट ब्याज भी देना पड़ रहा है, और जो ये ब्याज होगा वो ये किस में से देंगे, अपने लाभ में से देंगे, है ना। तो इसका बी को ए को कितना पैसा देना पड़ रहा है, दस हजार का पाँच परसेंट, क्योंकि दोनों को अपनी पूंजी का पाँच पाँच परसेंट ब्याज के तौर पे देना पड़ेगा। तो ब्याज के तौर पे देना पड़ेगा तो इसको भी पाँच परसेंट देना है और बी को भी पाँच परसेंट देना है, है ना। तो दो जीरो से दो जीरो, तो पाँच सौ रुपये दिए ए ने ब्याज के, और बी ने कितने दिए, चार हजार का पाँच परसेंट है ना, तो चार हजार का पाँच परसेंट निकाल लेंगे, दो जीरो से दो जीरो, चार पंजे बीस, दो सौ रुपये बी ने ब्याज के दिए और पाँच सौ रुपये ए ने ब्याज के दिए, ठीक है। तो ए और बी का दोनों का ब्याज का जो अमाउंट था वो कुल लाभ में से घटाया गया। देखो पहले ही बोल दिया ना, उसके अदा, अदा करने के बाद जो पैसे बचे, अदा, अदा करने के बाद जो वार्षिक लाभ को उनके निवेशित अनुपात में बांटा जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो सात सौ रुपये ये हो गए और बारह सौ रुपये ये हो गए, है ना, पाँच सौ और दो सौ, सात सौ और बारह सौ ये, तो टोटल उन्नीस सौ रुपये पहले ही खर्च हो चुके हैं, किस में से, चार हजार में से। तो अब इनके पास कितना अमाउंट बचा है लाभ का, इक्कीस सौ रुपये बचे हैं, ठीक है। अब ये इक्कीस सौ इनकी पूंजी के अनुपात के हिसाब से बढ़ जाएंगे, तो पूंजी का अनुपात कितना है, तीन जीरो से तीन जीरो कट गई, दो दूनी चार, दो पंजे दस, ठीक है। पाँच अनुपात दो है इनके लाभ का अनुपात, तो दो इक्कीस सौ रुपये हमारे सात, सॉरी इक्कीस सौ सात अनुपात में बट, बटेंगे और बी का एक अनुपात की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन सौ रुपये, ठीक है। तो ए को कितना हिस्सा मिला, पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे, है ना, क्योंकि इसको अमाउंट में कितना मिल रहा है, पाँच अनुपात मिल रहे हैं, और बी को कितना मिलेंगे, छः सौ तो मिलेंगे ये वाले, और बारह सौ रुपये देखो इसको पहले ही मिल रहे हैं देखभाल के लिए, किसकी देखभाल के लिए, कारोबार की देखभाल के लिए, तो प्लस बारह सौ रुपये ये हो जाएंगे। तो कितने अमाउंट मिला है इसको, अठारह सौ रुपये मिले हैं, किसको, बी को। तो कौन सा ऑप्शन हमारे ऑप्शन में नहीं है, लेकिन इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा, अठारह सौ रुपये। क्वेश्चन नंबर दस, किसी व्यापार को शुरू करने के लिए जितनी पूंजी की आवश्यकता थी उसका तीस परसेंट ए ने तथा दो बटे पाँच भाग बी ने तथा रेस्ट पूंजी यानी कि शेष पूंजी सी ने निवेश करी। ए, बी और सी। ए ने क्या किया है, तीस परसेंट हिस्सा अमाउंट का पे किया है, ठीक है। बी ने दो बटे पाँच, सी का हमें नहीं पता तो हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है। कुल लाभ क्या हुआ है, कुल लाभ चार हजार रुपये।
जो बी की कुल मनी का बीस परसेंट है, है ना, तो बीस परसेंट के बदले वैल्यू कितनी है, चार हजार रुपये, है ना। तो एक परसेंट के बदले बटा बीस, तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, गुणा सौ, तो गुणा सौ, तो यहाँ से बी की वैल्यू कितनी आ गई, चार पंजे बीस, यानी कि बीस हजार रुपये लगाए हैं हमारे बी ने, है ना। ये वाली पूंजी क्या है, बी का बीस परसेंट, ठीक है। तो सबसे पहले तीनों का अनुपात निकाल लेते हैं, उसके बाद बी की बी की पूंजी तो हमारे पास है ही ऑलरेडी, तो सी का अमाउंट हम निकाल लेंगे। तो देखो तीस परसेंट को भिन्न में बदलेंगे तो तीस बटा सौ, यानी कि ए तीन बटा दस, दोनों का अनुपात लेंगे तो कितना हो जाएगा कुल पूंजी। देखो कुल पूंजी मान लेते हैं हम, कुल पूंजी मान ली हमने पचास, तो ए ने कितने पैसे लगाए, तीन बटा दस, तो तीन बटा दस कर लेंगे, कितना हो जाएगा, ए ने कितने पैसे लगाए, पंद्रह पैसे लगाए, तो पंद्रह। बी ने कितने लगाए, दो बटा पाँच, तो पचास का दो बटा पाँच, तो इसका भी कितना हो जाएगा, बी का हिस्सा कितना है बीस, तो बी का अनुपात कितना बीस, तो रेस्ट पूंजी तो सी ने लगाई है, तो सी का हिस्सा कितना आ गया पंद्रह। अब देखो बीस अनुपात के वैल्यू कितनी है, बीस हजार रुपये, तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी, हजार रुपये, और सी का हिस्सा कितना है पंद्रह अनुपात, तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पंद्रह हजार रुपये। तो कौन से ऑप्शन में, हमारे थर्ड ऑप्शन में। चलिए आज की क्लास हमारी यहीं ख़त्म होती है। अगर आपको आज की क्लास पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नहीं भूलें, जिससे आपको आने वाली सारी क्लासेस की latest update time to time मिलती रहे। Thanks for watching.